केंद्र सरकार की ओर से प्रस्तावित सामान्य वर्ग के लिए 10 फीसदी आरक्षण के दायरे में देश के ईसाई और मुस्लिम समेत गरीब सभी धर्मों के लोग आएँगे। इसकी जानकारी सामाजिक कल्याण मंत्री Thawarchand Gehlot ने लोकसभा में संविधान संशोधन विधेयक को पेश करते हुए दी। इस प्रस्ताव को मंजूरी देने वाले 124वें संविधान संशोधन विधेयक को पेश करते हुए गहलोत ने कहा कि इसके तहत सभी वर्ग के लोग आएँगे। उन्होंने कहा कि इस आरक्षण का आधार सामाजिक या शैक्षणिक नहीं, बल्कि आर्थिक है।
इस विधेयक के आधार पर सामान्य वर्ग के लाखों करोड़ों गरीब परिवार के लोगों को लाभ मिलेगा।
इस विधेयक को लेकर विपक्ष की ओर से सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले को याद दिलाने की बात की गई, जिसमें उसने 50 फीसदी आरक्षण की सीमा तय की थी। इस पर जवाब देते हुए अरुण जेटली ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो कैप लगाई थी, वो जातिगत आरक्षण को लेकर थी।
के विरोध में नहीं। मैं तो यहां देख रहा हूं कि अधिकतर राजनीतिक दल जिसमें फंडामेंटल राइट्स हैं उसके संशोधन के लिए राज्यों में जाने की आवश्यकता नहीं।
अरुण जेटली ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कई बार दोहराया था कि हम सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को मिलने वाले आरक्षण पर ही ये सीमा तय कर रहे हैं।
और इसमें से जो अफर्मेटिव एक्शन ही अपने आप में गलत है।
इसके पीछे अदालत का तर्क ये भी था कि आप अन्य वर्ग यानी अनारक्षित वर्ग हैं, उसके लिए सीट नहीं छोड़ेंगे तो फिर पुराने भेदभाव को समाप्त किया जा सकेगा, लेकिन नया भेदभाव शुरू हो जाएगा।
माननीय सभापति जी, और इसलिए
इस संतुलन को बनाए रखने के लिए अदालत ने कैप लगाई थी।
आज तक कई सरकारें जो 50 फीसदी की सीमा लगाई सुप्रीम कोर्ट ने, मैं स्पष्ट कह सकता हूं कि वो सीमा केवल आर्टिकल 16(4 में जो कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन था उसके संबंध में लगाई। वो जो सीमा थी, चाहे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में हो, चाहे वो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में हो, और जो जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट का, मैं चाहूंगा पैराग्राफ 806 से लेकर 812 तक कम से कम तीन बार सुप्रीम कोर्ट ने यह बात स्पष्ट कर दी कि हम जो सीमा लगा रहे हैं 50 परसेंट की, ये केवल 16(4 की जो एजुकेशनल और सोशल जो बैकवर्डनेस की रिजर्वेशन है उसके ऊपर लगा रहे हैं। मैं एक वाक्य पढ़ दूं जो इस सारी चर्चा करने के बाद उन्होंने कहा, we are also of the opinion that the rule of 50% applies only to reservations in favor of backward classes made under Article 16(4). तो इसलिए केवल बैकवर्ड क्लासेस और उसमें एससी, एसटी, ओबीसी यानी 50% से ऊपर ये नहीं।